अधिक जेस्ट मास क्रिश्ण पक्ष रविवार एकादसी तिथी दिन में बारह बजे तक लगी रहेगी तत पस्चाथ दौदसी तिथी प्रारम हो जाएगी चंद्रमा आज रात्री 10 बज कर 20 मिनट तक अश्विनी नक्षत्र में चलते रहेंगे तत पस्चाथ भरणी नक्षत्र में प्रवेश कर जाएंगे अश्विनी नक्षत्र के जन्मे जातक सुंदर, बुद्धिमान, नम्र सभाव वाले, सत्यवादी, धनी और भाग्रिशाली होते हैं ऐसे जातक इस्वरभक्त, बुद्धिमत्ता पूर्ण काम करने वाले आभूशनों और रत्नों के प्रेमी और चंचल प्रवरिप्ति के होते हैं ये अत्यदिक महत्वा कांग्षी और परिवर्तन सिल विचारधारा वाले, जोतिस और अध्यात्म में रुची रखने वाले भी होते हैं यदि सहयोगी लगन रहा, केतु, बुद्ध और मंगल की इस्तिती अनकूल गही तो पूर्ण सफल होंगे चंद्रमा मेश राशी में ही चलते रहेंगे, ऐसे जात्कों की 27 दिन बाद फिर इसी नक्षत्र में गंड मूल सांती करानी चाहिए अब राहु शुक्र की यूती करक राशी में, मंगल और केतु की यूती मकर राशी में काइम है जिसका सुभ असुभ प्रभाव कतेक जात्कों पर उनके अपने कारकों और अपने अपने दसाफल के अनुसार मिलता रहेगा मेंश राशी के जात्कों पर ही चंद्रमा केतु के नक्षत्र में काइम है मानसिक ब्यगरता हर काम करने के प्रती जल्दबाजी और सौभाव में उगरता संभावित है मगर रचनात्मत रियासिलता बनी रहेगी परिस्थितियों को ध्यान में रखते हुए अपने आपको सहियमित करें और जावान बने रहेंगे कारेच्षेत की निरंतरता बरकरार रहेगी नई कार्योजनाओं का प्रस्ताव विक्सित करने में मदद मिलेगी और आठिक लाब के नए अवसर सामने आएंगे वैबाईक प्रस्ताव सफल रहेंगे और नीजी निवेस के लिए आज का दिन अनकूर रहेगा बिद्याथियों के लिए आज का दिन अच्छा है सैच्षडी कार्यों में सफलता मिल सकती है अपने प्रयास जारी रखें ग्रिश राशी के जात्कों के लिए स्वास संबंदी सावधानी रखनी चाहिए इस समय सूर्य आपकी राशी पर ही चल रहे हैं आथों की एलर्जी वो हड़ी से संबंदी समस्याएं संभावित हैं आज केत्व का नक्षत्र होने से हर काम करने के प्रती अनावसक जल्दबाजी ब्यगरता और धन खर्च की स्थिती संभावित है हाला कि आपकी कारियोजनाएं पूर्वत चलती रहेंगी और नई कारियोजनाओं के लिए आपकी तत्परता और क्रिया सीलता बनी रहेगी आथिक लावमन मुताबिक मिलता रहेगा मगर नीजी सुक्स अंसाधनों पर खर्च की स्थिती भी बनती है बिध्याखियों के लिए आज का दिन अन्कूल रहेगा सिक्षा पर दियोगिता में सफलता मिलेगी पारिवारिक दायत की पूर्ती होगी और छोटी यात्रा का योग भी बनता है मिथुम डासिके जात्कों की कारियोजनाओं की निरंतरता बनी रहेगी नई कारियोजनाओं के प्रस्ताव सामने आएंगे और उसको आप सरलता से संपन भी कर सकते हैं सफलता के सिखर तक पहुँचने से आपकी आत्मिश्वास में बिध्धियोगी और पारिवारिक प्रेणा सकारात्मक रूप से मिलती रहेगी आठिक लाव किस्थिती मन मुताविक बनी रहेगी संतान संबंधी उद्देश्चों की पूर्ती होगी मगर थोड़ा मानसिक दबाव भी संभव है बिध्याखियों के लिए आज का दिन सफलता दायक सिखर होगा प्रतियोगी परिक्षाओं के लिए आज का दिन उत्तम है पूरे दिन सम्मान जना की स्थिती बनी रहेगी और पारिवारी प्रतिष्ठा में ब्रिध्धी होगी कर्क राश्य के जात्कों के ब्योसाय संबंधी मामलों में पूरी तरह से सफलता का संकेत मिलता है सहयोगी रवया कायम रहेगा और लाव की उमीद बनती है मगर संतान संबंधी चिंता मन में लगी रहेगी विद्याखियों के लिए आज का दिन महनत वाला होगा परिष्ठम के अनुजार फल की प्राप्ती होगी साथ ही स्वास संबंधी आवसक सावधानी बनाए रखे सिंग राशी के जात्कों के लिए कारे शेत्र में आ रहे ही रुकावटें खत्म होंगी और प्रतियोगी भावना विक्सित होगी आत्म विश्वास और सक्रियता में सुधार होगा और कारियोजनाओं में गती आएगी सासन सत्ता वो अधिकारियों का सहयोग बना हुआ है आठिक लाग की स्थिती मन मुताबिक बनी रहेगी और धार्मिक भावना में बिद्धी होगी विद्ध्यातियों को अध्यान अध्यापन के लिए मेहनत करनी पड़ेगी अभ्यास जारी रख है साथी स्वास संबंदी मामलों में जटिलताएं संभावित है उचित चिकर्शकी ये विशामिर्गेस का पालन करना चाहिए कन्याराशिके जात्कों के लिए आज का दिन अच्छा रहेगा कारेश्यत की निरंतरता बनी रहेगी ब्यावसाइक मामलों को सुद्रिठ करने में सहयोग मिलेगा मगर नई कार्योजनाओं के लिए आपकी सक्रियता मानसिक अस्तर पर प्रभावित हो सकती है साजेदारी के कामों में मन कम लगेगा और संबंदित मामलों में यात्रा का संकेत मिलता है मन के नकारात्मक विचारों से परहेज करें साथक प्रयास जारी रखें सफल रहेंगे आर्थिक लाव मन मुताविक मिलता रहेगा मगर संतान संबंदी चिंता बह सकती है बिद्याथियों को अध्यान अध्यापन में सहयोग मिलता रहेगा और स्वास संबंद्री आवसक साउधानी बनाए रखे तुला राजी के जातकों के लिए अच्छे समय का संकेत मिलता है मामसिक और सारीरिक अस्तर की उर्जा बनी रहेगी कारिछित में दिढ़िच्छा सकती और सकारात्मक पहल जारी रहेगी और नई कारियोजनाव को लागू करने में सफल रहेंगे हाला कि कुछ कामों में नकारात्मक विचार पहल करेंगे और रुकावट की संभावना बनती है मगर अधिकारियों का सहयोग मिलता रहेगा साजेदारी के कामों में सावधानी बरकरार रखे कारेशित की गती प्रभावित हो सकती है बिद्याथियों के लिए आज का दिन सामान रहेगा अध्यान अध्यापन में सफलता मिल सकती है पारिवादिक सहयोग बना रहेगा और सुक्षभाद में बिद्धी होगी बिद्धिक राशिके जात्कों के लिए विद्ध्यातियों को अध्यान अध्यापन में मेहनत करनी पड़ेगी और स्वास्त संबन्धी आवशक सावधानी बनाए रखे धनुराशी वाले जातकों के कामों में आ रही रुकावटें खत्म होंगी उत्साह और कारियोजनाओं को सुधारने की प्रवरिप्ति और साथी साथ सरकारी कामकाज के निप्टाने की कोशिश बनी रहेगी अधुरे काम पूरे होंगे, नई कार्योजनाओं को लागू करने में सफल रहेंगे और आर्थिक लाज की इस्तिती मन मुताविक बनी गएगी साशन सत्ता बाधिकारियों का सहयोग भी बरकरार रहेगा बिद्याथियों के लिए आज का दिन सफलता दायक रहेगा प्रत्योगी परिक्षाओं में सफल होने का संकेत मिलता है मगर स्वास संबंधी आवशक सावधानी बनाए रखें नसों और हड़ी से संबंधित समझ जाएं संभाविके मकर राश्री वाले जातकों के लिए कारिक्षे से संबंधित मामले पूरे होंगे और नीजी मामलों के संदर में आर्थिक निवेश की सोच विक्सित होगी हालाकि कारी औजनाओं में सार्थक प्रयास एक जुनून के रूप में जारी रहेगा पारिवारिक सुक्संतुष्टी और भविस को सुरक्षित करने की मनोगरित्ती पैदा होगी कुछ मामलों में अनावस्षक चिंता, डगरता और जल्दबाजी भी महसूस होगी आठिक लाव सामाने बना रहेगा नीजी संबन्द प्रगाड होंगे और स्वास संबन्द यावसक साउधानी रखनी पड़ेगी विद्यात्यों के लिए आज का दिन सहयोगी रहेगा अध्यान और ध्यापन में प्रयास जारी रखें कुम्ब राशी वाले जात्कों के लिए आज का दिन पराक्रम बढ़ाने वाला होगा मगर तर्क वितर्क करने की मनोबृत्ती भी बनी रहेगी मन का अंतरण्द आपकी गारेचंता और आत्मिश्वास को प्रभावित कर सकता है हाला की कारेच्षेत की नीरंतरता बनी रहेगी और आर्थिक लाव मन मुतादिक मिलता रहेगा बड़े बुजुर्गों का सहयोग और उनकी प्रियर्णा लाव दायक सिद्ध होगी सारी सुक्सुधाएं होने के बावजुद्धी मन एक अग्यात भय से ग्रस्त रहेगा और नावशक वाद विवाद से दूर रहें बिद्ध्यातियों के लिए आज का दिन मेहनत वाला होगा सकारात्मक प्रयास जारी रहेगा मीन राश्य वाले जातकों के लिए हर कामों में द्यठ विश्वास की भावना जागरित होगी और बौधिक छमता का विकास होगा कार विवजनाओं की निरंतर्ता बनी रहेगी और आर्थिक लाव सामान रहेगा बहु क्रतेक्षित काम के पूरा होने का समय हो चुका है महतुपूर और ठोस निरंए सोच समय सकर सावधानी से लेने चाहिए कार श्यत के प्रति संजीदगी और आत्मिश्वास बनाए रखें विद्याथियों को सिक्षा प्रत योगिता में मेहनत करनी पड़ेगी साथ ही स्वास सम्बंदी आवसक सावधानी बनाए रखें आज के लिए वस इतना ही कल फिर में लेंगे ओम नमाश्रिवाए